हेलो एवरीवन, तो सबसे पहले तो मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहूँगा वन के सब्सक्राइबर के लिए। ऐसे ही आप सब्सक्राइब करते रहें चैनल को, ठीक है ना, और जो भी हेल्प हो सकता है हमसे लेते रहें। आज हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो Badic mathematics का पांचवा लेक्चर है। इस लेक्चर में हम लोगों को आज पढ़ना है CALCULUS, ठीक है। हम लोग स्टार्ट क्या करने वाले हैं, CALCULUS. और इससे पहले जो हम लोगों ने पढ़ा है वो क्या है, सबसे पहला जो था वो फंक्शन पे बेस्ड था लेक्चर, ठीक है। उसके बाद नंबर दो में कौन सा था, फंक्शन के बाद आपका था ट्रिगोनोमेट्री। उसके बाद क्या था नंबर तीन में, ट्रिगो के बाद क्या पढ़ा आपने, ट्रिगो के बाद था लॉग। और चौथा लेक्चर क्या था आपके पास, चौथा में था आपका ग्राफ, ठीक है। आज ये पांचवा लेक्चर है और इस पांचवें लेक्चर में हम लोग पढ़ रहे हैं क्या, CALCULUS, ठीक है। CALCULUS क्यों पढ़ते हैं हम लोग, तो ऐसा है ना कि Physics का अब जो कैलकुलेशन होगा वो अब CALCULUS के बेस्ड पे ही होगा। CALCULUS का ही बेसिक को लेके, CALCULUS को ही रख के हम लोग सारा कैलकुलेशन किया करेंगे। मतलब ऐसे कह लो कि CALCULUS एक इंटीग्रल पार्ट है Physics का, ठीक है। ऐसे बहुत लोग तो इसको ये भी कहते हैं कि CALCULUS है ही Physics, लेकिन एक्चुअल में ये मैथमेटिक्स है, ठीक है। लेकिन इसका यूज बहुत एक्सट्रीम लेवल पे होता है Physics में। अब ये CALCULUS जो है ये न्यूटन के द्वारा दिया गया था, ठीक है ना। CALCULUS किनके द्वारा, न्यूटन के द्वारा। फादर ऑफ CALCULUS बोला जाता है न्यूटन को, और ये दो पार्ट में पढ़ा जाता है, ठीक है। एक होता है differentiation, let me check spelling, D I double F E R E N, differentiation, और दूसरा पार्ट होता है इंटीग्रेशन, ठीक है ना। ये differentiation और ये इंटीग्रेशन, ठीक है। इसमें देखो नाम से पता चल रहा है डिफ्रेंशिएट करने वाला है, यानी अलग अलग करने वाला है, ठीक है। अलग अलग करने वाला मतलब तोड़ने वाला, टू ब्रेक, ब्रेक करने वाला है ये, ठीक है। तो ये एक बड़े से दीवार को तोड़ तोड़ के ईंटों में कन्वर्ट कर देना ही क्या कहलाता है, differentiation. मतलब ये तोड़ने वाला है बेसिकली। और ये क्या है, इंटीग्रेशन, ये जोड़ने वाला है, है ना। तो ये क्या है, जोड़ने वाला, जोड़ेगा, इंटीग्रेट करेगा, तो जोड़ने वाला होगा। जोड़ने वाला का मीनिंग क्या कह सकते हैं हम लोग, ये भी कह सकते हैं कि सर इसको ना बहुत छोटे छोटे ईंटों से मिला के एक बहुत बड़ा सा क्या कर दिया, दीवार बना दिया, ठीक है ना। तो इसको इंटीग्रेशन बोला जाएगा। तो चलो हम लोग शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए, क्या, differentiation. चलो अब देखो पूरा CALCULUS पढ़ने के लिए दो तीन चीज़ों को जानना बहुत ज़रूरी होगा। जानना क्या ज़रूरी होगा कि नंबर एक में क्या है कि आपके पास <clears throat> एक आता है क्या, चेंज, ठीक है ना, एक क्या आता है चेंज। नंबर दो क्या आता है लॉस। नंबर तीन क्या आता है गेन, है ना। चलो तो चेंज को कैसे आप लोग रिप्रेजेंट करते हो, फाइनल माइनस इनिशियल क्या कहलाता है, चेंज कहलाता है। और लॉस को आप कैसे करते हो, लॉस में होता है आपके पास कि अगर लॉस हुआ है, लॉस तो जो इनिशियल है, है लॉस कब होता है, जब फाइनल क्या हो, छोटा हो जाए, और इनिशियल क्या है, बड़ा है, तो इनिशियल माइनस फाइनल। और गेन में क्या होता है, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है ना। अब देखो चेंज, मान लो चेंज इन एक्स लिखना है, चेंज इन एक्स लिखना है, तो चेंज इन एक्स कैसे लिखते हो आप लोग, डेल्टा एक्स। ऐसे पिछले क्लासेस में आपने पढ़ा कि जैसे ही किसी के पीछे डेल्टा लगा दिया जाए तो क्या हो जाता है, वो चेंज को बता रहा होता है। यानी इसको आप लिखते हो x final minus x initial, ठीक है, x final minus x initial, ये होता है क्या, चेंज। अच्छा, तो डेल्टा एक्स। अब ये नॉर्मल एक्स के लिए, नॉर्मल चेंज के लिए, ठीक है ना, ये किसके लिए है, नॉर्मल चेंज के लिए, मतलब ये बहुत बड़ा भी हो सकता है, बहुत छोटा भी हो सकता है, ठीक है ना। और नॉर्मली हम लोग किसका बात कर रहे होते हैं, जैसे ही डेल्टा लग जाता है तो आप सीधा सीधा क्या कह देते हो, ये नॉर्मल चेंज है। अच्छा, अब अगर आपसे पूछा जाए कि बहुत छोटे चेंज को, ठीक है ना, इनफाइनाइटली स्मॉल चेंज को, मतलब वेरी स्मॉल चेंज, या फिर ऐसे कह सकते हो इनफाइनाइटली स्मॉल चेंज, इसको आप ना dx भी लिख सकते हो, ठीक है ना। D का मतलब क्या होता है, बहुत स्मॉल चेंज होता है, तो dx लिख देंगे यहाँ पे। अच्छा, तो जब बहुत स्मॉल चेंज हो जाए ना तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, dx। और ये नॉर्मल चेंज के लिए, छोटे चेंज के लिए भी लिखा जा सकता है और बड़े चेंज के लिए भी लिखा जा सकता है, लेकिन हम लोग इस क्लास में जब भी स्मॉल चेंज का बात आएगा तो dx का बात करेंगे। अब एक सवाल आता है कि कोई भी चीज़ चेंज कैसे होता है, तो वो एब्सोल्यूट चेंज कभी भी नहीं होता है, और या फिर बहुत रेयरली एब्सोल्यूट चेंज मिलता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी चेंज किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, बात समझ में आ रहा है ना। कोई भी चेंज किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है। जैसे अगर आप क्या करते हो, मान लो कि कोई आपके पास एक रेक्टेंगल है, ठीक है ना, स्क्वायर है, और उस स्क्वायर में उसके लेंथ को, उसके साइड को थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए, स्क्वायर के साइड को थोड़ा सा बढ़ा दिया जाए, तो जब स्क्वायर के साइड को बढ़ाते हैं तो क्या होता है कि स्क्वायर का साइड बढ़ने के बाद क्या होता है कि उसका जो एरिया है ना वो भी बढ़ जाता है। तो एरिया का जो चेंज आया वो किसके कारण आया, उसके साइड के कारण आया। तो इसलिए हम ये कहते हैं कि कोई भी फिजिकल चेंज आता है उसके पीछे कोई ना कोई रीजन होता है। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो एरिया में चेंज आया, ठीक है ना, एरिया में जो चेंज आया, एरिया में चेंज किन के कारण आया, ड्यू टू, किसके कारण बता दीजिए, तो ड्यू टू चेंज इन, बोलो चेंज इन किसमें, चेंज इन लेंथ में, ठीक है, या चेंज इन साइड में आप कह सकते हो। तो साइड में चेंज के कारण क्या होता है, एरिया में चेंज आता है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आपसे इसमें सवाल पूछा जाएगा कि कोई भी चेंज हुआ है किसके रिस्पेक्ट में हुआ ये भी बता दिया जाएगा, और कोई भी चेंज उसके रिस्पेक्ट में क्या है, ठीक, समझ में आ रहा है बात। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं कि आपके पास एक कोई क्या है, स्क्वायर है, ठीक। अच्छा, इस स्क्वायर में इसका लेंथ एल कह देते हैं तो ये भी एल हो जाएगा। इस स्क्वायर में थोड़ा सा चेंज ला दो, ठीक है ना। चलो स्क्वायर के साइड में क्या ला दिया हमने, थोड़ा सा चेंज ला दिया। अब चेंज जब आया, ये चेंज जो आया, इसको मान लो कह दो डीएल है, छोटा सा चेंज है, ठीक है, और इसको कोई क्या कह दो, डीएल है। अब देखो इनिशियली बात करें तो एरिया इनिशियल कितना था इसका, तो इनिशियल एरिया था इसका क्या, L in L into L, नहीं एल स्क्वायर साइड का स्क्वायर होता है। और फाइनल एरिया कितना है इसका, तो एल प्लस डी एल का होल स्क्वायर, साइड स्क्वायर होता है। अच्छा, ये चेंज किसके कारण आया है, तो एल में, लेंथ में चेंज के कारण आया है, ठीक है। तो हम अगर कहें कि A final minus A initial, तो इसको क्या लिखोगे, डेल्टा ए। अच्छा, अगर हम कहें कि सर बहुत स्मॉल चेंज हुआ है किसके अंदर, लेंथ के अंदर यानी साइड के अंदर, तो एरिया के अंदर भी क्या होगा, छोटा ही चेंज आएगा, मतलब A final minus A initial बराबर डी ए, सिंपल, ठीक है, स्मॉल चेंज के लिए। अच्छा, और डी एल तो है ही अपने पास क्या, स्मॉल चेंज इन लेंथ। अब आपको निकालना क्या है, देखो अगर आपको निकालना है change in area with respect to length, change in area with respect to length, तो चेंज इन एरिया है विथ रिस्पेक्ट टू लेंथ है, तो आप क्या लिखोगे, then D A upon D L बराबर, देखो ध्यान से क्या हुआ है, हुआ क्या है, एक स्क्वायर था अपने पास, स्क्वायर का साइड कितना था, एल था, उसमें छोटा सा चेंज लाया हमने, कितना चेंज लाया, डी एल, ठीक है। तो डी एल में चेंज के कारण है ना कितना एरिया में चेंज आ रहा है, वही फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं हम लोग। चेंज इन एरिया ठीक है, या ऐसे कह लो change in area with respect to length या with respect to side, change in area of square with respect to their side, ये हम लोग निकाल रहे हैं। और इसी को हम लोग पता है क्या कहते हैं, DIFFERENTIATION कहते हैं। क्लियर हो रहा है बात? DIFFERENTIATION एक्चुअल में चेंज को बता रहा होता है। किसको बताता है? चेंज को। और बहुत छोटे छोटे चेंज के कारण और क्या चीजें चेंज हो गए, ठीक है ना, उन चीजों को ये बताता है। ठीक, तो D A upon D L कैसे फाइंड आउट करोगे? डी ए का मतलब है A final minus A initial, और ए फाइनल कितना है, तो ए फाइनल है देखो एल प्लस डी एल का स्क्वायर। कोई दिक्कत? अच्छा, उसके बाद डी, डी ए है तो ए इनिशियल लिखना पड़ेगा आपको। ए इनिशियल कितना है, L square divided by D L, ठीक है ना। फिर से अब क्या करो, L square plus D L का square minus L square divided by क्या, डी एल। ठीक है, अब देखो इसमें कुछ छूटा है क्या, एल स्क्वायर जी छूटा है, क्या छूटा, टू एल डी एल। चलो लिख दिए यहाँ पे A square plus B square plus two A B, A square B square plus two A B, और ये वाला देखो यहाँ पे। अब इसको कैंसिल आउट कर दो तो क्या क्या बच गया, two L D L plus D L का square whole divided by D L. दोनों में से कॉमन कर लो, इसमें से एक डी एल आ जाएगा, इसमें देखो इसमें एक डी एल आ जाएगा, इसमें भी एक डी एल आ जाएगा, क्या बच जाएगा, तो डी एल कॉमन करने के बाद इससे कैंसिल हो जाएगा, तो टू एल है ना plus D L divided by क्या, कुछ नहीं, क्योंकि डी एल तो डी एल तो कैंसिल हो गया। ऐसे देखो ऐसे कर सकते हो आप, तो डी एल से डी एल जब कैंसिल हो गया तो क्या बच गया, टू एल प्लस डी एल। अब आपको मैंने क्या बताया था कि ये जो लेंथ है ना बहुत स्मॉल चेंज है, डी एल क्या है, बहुत छोटा है, किसकी तुलना में, इस अपने लेंथ की तुलना में, यानी L is very very greater than किससे, तो डी एल से। यानी इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि two L plus D L is approximately equal to क्या, टू एल। यानी क्या आ गया, D A upon D L ये ऑलमोस्ट बराबर आया किसके, टू एल के। और इस मेथड को हम लोग फर्स्ट प्रिंसिपल कहते हैं। इस, इस मेथड को हम लोग क्या बोलते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल। तो ये जो मेथड है ना, इसको फर्स्ट प्रिंसिपल, और इसको ढंग से हम लोग, आप लोग नोट करेंगे जो डिस्क्रिप्शन में नोट्स दिया है उससे, ठीक है। ये फिर से एक बार समझते हैं। ये देखो पूरा क्या है, लेंथ है, ठीक है ना, उसमें छोटा सा चेंज आया है, कितना चेंज आया है, डीएल चेंज आया है, ठीक है। इस चेंज के कारण ये पूरे एरिया में चेंज आ गया। ऑब्वियसली किसी भी स्क्वायर के साइड को जब आप क्या करोगे, इंक्रीज या डिक्रीज करोगे, तो उसके साइड में क्या होगा, सॉरी उसके एरिया में क्या होगा, चेंज आएगा। तो इसके साइड में थोड़ा सा चेंज आया, जिसके कारण एरिया भी क्या हो गया, चेंज आ गया। और ये देखो एरिया इतना बढ़ा है, ये वाला देखो ये, ये तो ये एरिया में चेंज है, ठीक है। इनिशियल एरिया इतना है, फाइनल एरिया इतना हो गया। तो चेंज इन एरिया कैसे निकालेंगे, तो final minus initial change in area निकल गया। और चेंज इन एरिया निकालना है विथ रिस्पेक्ट टू लेंथ, यही तो DIFFERENTIATION कहलाता है। तो D A upon D L बराबर देखो A final minus A initial, A final का वैल्यू एल प्लस डी एल का स्क्वायर माइनस ए इनिशियल का value L square divided by D L, ठीक है। ए प्लस बी के होल स्क्वायर पे तोड़ दो, A L square plus D L का square plus two L D L minus L square है ना, यहाँ पर नीचे डी एल, अब L L D L D L common करके एल से डी एल से कैंसिल कर दो, कैंसिल करने के बाद टू एल प्लस डी एल आ गया। अब ये डी एल जो है ना बहुत छोटा है किससे, एल से, तो इसको आप इग्नोर भी कर सकते हो या सिंपली कह सकते हो ये दोनों का सम लगभग लगभग किसके बराबर होगा, टू एल के बराबर होगा। इसलिए D A upon D L is equal to कितना आ गया, टू एल। और इसको हम लोग क्या कहते हैं, फर्स्ट प्रिंसिपल, फर्स्ट प्रिंसिपल, ठीक है ना, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं अब। तो ऐसे करके हम लोग सॉल्व कर सकते हैं जितने भी DIFFERENTIATION है उसको, लेकिन हम लोग हर सवाल को ऐसे सॉल्व नहीं करेंगे, ये बस समझने के लिए एक समझा दिया मैंने आपको। अब जितने भी रूल्स हैं, ठीक है ना, डायरेक्टली हम लोग उसका फॉर्मूला लिख लेंगे और फॉर्मूले को अप्लाई करना सीख जाएँगे, ठीक है ना। फॉर्मूला को अप्लाई करना सीख जाना है, वही हम लोगों के लिए काफ़ी होगा। क्लियर सभी को? चलो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Rules for DIFFERENTIATION, rule for DIFFERENTIATION। चलिए, तो पहला रूल क्या है? पहला रूल, मान लो कि अगर आपके पास y बराबर एक फंक्शन दिया हुआ है x to the power n, ठीक है ना, y बराबर क्या दिया हुआ है, x to the power n। अब इसमें पूछा है कि बताइए ये dy upon D x क्या होगा, यानी y में change with respect to x, यानी जब x में किसी तरह का चेंज लाएँगे तो y में कितना चेंज आएगा। या फिर <clears throat> ऐसा कह लो कि अगर x में चेंज होगा तो ऑटोमेटिकली y में चेंज आएगा, ये सभी आपको दिख रहा है क्योंकि ये क्या है, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, ये डिपेंडेंट वेरिएबल। तो अगर इसमें किसी तरह का, किसी भी तरह का चेंज आएगा तो y चेंज हो जाएगा। जैसे वन रखो तो one to the power n कितना होगा, वन ही होगा। लेकिन जैसे ही टू रख दो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, y बदल जाएगा। तो इसलिए x के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, जो आगे यहाँ पे पावर है ना, पावर को आप आगे ले आते हो। आगे लाने के बाद x यहाँ पे लिख देते हो जो भी वेरिएबल है, और पावर में से वन माइनस कर देते हैं। ध्यान से समझे क्या किया हमने, जो भी पावर है, जहाँ इसके जगह पे n के जगह पे कुछ भी हो सकता है, यहाँ पे आप लिख दो n is positive negative, ठीक है ना, कुछ भी पॉजिटिव और नेगेटिव। तो हम यहाँ पे कह रहे हैं कि सर n जो है ना वो आगे ले आएँगे, n जो पावर है उसको आगे ले आएँगे और जो पावर है फिर से उसमें से वन माइनस कर देंगे, यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। Rule number first. Rule number second, अगर आपको कांस्टेंट मिल जाए कहीं भी, कांस्टेंट, ठीक है, तो कांस्टेंट का DIFFERENTIATION क्या होता है, जीरो, क्योंकि ये बदलता ही नहीं है ना। कांस्टेंट, कांस्टेंट का मतलब क्या है, पाई। पाई कभी बदलता है, किसी दूसरे के ऊपर डिपेंड करता है? नहीं, उसका वैल्यू हमेशा 3.14 होता है, बाईस बाई सात होता है, हर जगह होता है, तो इसलिए इसका वैल्यू नहीं बदलता है। तो इसमें चेंज कितना आएगा, तो जीरो आएगा, इसलिए DIFFERENTIATION इसका क्या होता है, जीरो। पाई में कभी आपने सुना है कि चेंज आया? नहीं ना आया। तो वैसे ही जितने भी, अ, कांस्टेंट है उसका जो DIFFERENTIATION होता है वो क्या होता है, जीरो। ओके, अच्छा, उसके बाद जो तीसरा आता है d upon d x e to the power x, इसका वैल्यू क्या होगा, इसका वैल्यू होगा e to the power x. ये अकेला लकी चार्म है जिसका वैल्यू कभी भी चेंज नहीं होता है DIFFERENTIATION और इंटीग्रेशन के कारण, ठीक है। याद रखेंगे e to the power x का DIFFERENTIATION e to the power x ही होता है। इसको बोला जाता है नेपियर कांस्टेंट। इसको क्या बोलते हैं, नेपियर कांस्टेंट। पिछले क्लास में भी हम लोग इसको डिस्कस कर चुके हैं, इसका वैल्यू 2.7 बताया था मैंने आपको, ठीक है। तो e to the power x का हमेशा क्या होगा DIFFERENTIATION, e to the power x. Very good, आगे बढ़ते हैं। अब अगर हम बात करें d upon d x log x का, ठीक है, तो d upon d x log x इसका क्या होगा, one upon x, one upon x. यहाँ पे देख लो ध्यान से, फिर से क्या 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 समझा हम लोगों ने कि अगर d upon d x x to the power n का DIFFERENTIATION करना है, ठीक है, फिर से लिखते हैं एक बार, d upon d x x to the power n का DIFFERENTIATION करना है, तो ये जो होगा ना, पावर आगे आ जाएगा और जो वेरिएबल है वो रहेगा और उसके पावर में से वन माइनस हो जाएगा। तो ये पहला रूल, कांस्टेंट का DIFFERENTIATION जीरो होता है, e to the power x का DIFFERENTIATION क्या होता है, e to the power x, और लॉग एक्स का DIFFERENTIATION वन अपॉन एक्स। याद रखेंगे यहाँ पे ये कि जो जिसके रिस्पेक्ट में किया जा रहा है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है आगे चल के। अगर यहाँ पे आप x का DIFFERENTIATION कर रहे हो तो यहाँ पे x होना चाहिए, नहीं तो फिर ये दूसरे रूल पे जाके जंप आउट हो जाएगा, है ना। तो अभी के लिए फिलहाल हम लोग ये इस रूल को समझेंगे कि x to the power n का DIFFERENTIATION n x to the power n minus one, ठीक है, कांस्टेंट का DIFFERENTIATION जीरो, लॉग एक्स का DIFFERENTIATION वन बाई एक्स और e to the power x में किसी तरह का चेंज नहीं होता है DIFFERENTIATION के कारण, वो सेम एज इट इज रह जाता है। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अब आगे है जो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शंस होते थे, ठीक है, जैसे याद रखो d अपॉन डी एक्स, पहला ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन क्या था, साइन एक्स, उसके बाद d अपॉन डी एक्स दूसरा ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन क्या था, कॉस एक्स, उसके बाद d अपॉन डी एक्स आगे क्या था, टेन एक्स, ठीक है ना, d अपॉन डी एक्स, उसके बाद टेन के बाद क्या आता था, sec x, d upon d x cosec x, d upon d x cot x, ठीक है ना। ये ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन था और इन सभी का आप देखो DIFFERENTIATION हम लोग ढूंढ रहे हैं। तो साइन का क्या होता है, कॉस एक्स, ठीक है, कॉस का क्या होता है, माइनस साइन एक्स, टेन का क्या होता है, sec x into sorry sec square x, ठीक है ना, टेन का DIFFERENTIATION सेक स्क्वायर एक्स, और उसके बाद क्या आएगा, सेक, सेक का DIFFERENTIATION होता है sec x into tan x, cosec का क्या होता है, कॉसेक का होता है माइनस कॉट स्क्वायर एक्स, और कॉट एक्स का क्या होगा, minus cosec square x, sorry ये कॉसेक एक्स का आपको मिलेगा cosec x into cot x, ठीक है ना, ध्यान दें, कॉसेक एक्स का DIFFERENTIATION minus cosec x into cot x, cot x का क्या होगा माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है ना, सेक एक्स का क्या होगा sec x into tan x, okay. अब ये चीज याद रखना पड़ेगा आपको, जैसे पहला में क्या है, साइन का कॉस, कॉस का माइनस साइन, टेन का सेक स्क्वायर एक्स, सेक का sec x into tan x, cosec का कॉसेक एक्स माइनस में cosec x into cot x, cot x का क्या होगा माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। अब ध्यान दीजिए माइनस किस किस में आया है, तो कॉस में आया नंबर एक, नंबर दो किस कॉसेक में आया और कॉट में आया। तो देखो जो भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन सी से स्टार्ट हो रहा है, ये भी सी से स्टार्ट हुआ, ये भी सी से, ये भी सी से, तो जितने भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन सी से स्टार्ट हो रहा है ना, सभी के आंसर में क्या आ रहा है, निगेटिव आ रहा है। तो याद रखिए अगर सी से कोई भी ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन स्टार्ट हुआ है तो उसको आप नेगेटिव में उसका आंसर देंगे। क्लियर है? तो ये कुछ रूल था जिसके बेसिस पे हम लोग काम किया करेंगे। इतना में इतना ही रूल है बस, इस बाकी इसका डेरिवेशन आप मैथ्स वाले क्लासेस में पढ़ोगे, ठीक है। साइन का कॉस, कॉस का माइनस साइन, टेन का सेक स्क्वायर एक्स, सेक का sec x into tan x, cosec x का minus cosec x into cot x, cot x का माइनस कॉसेक स्क्वायर एक्स। ज़्यादातर आपको यही काम आएगा, ठीक है ना। हालाँकि ये भी काम आ जाता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये काम नहीं आएगा, लेकिन ज़्यादातर मेजर फॉर्म में ये तीनों काम आता है। क्लियर है सबको? ओके, अब आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है सम और डिफरेंस रूल, ठीक है ना, सम और डिफरेंस रूल। ये क्या है? सम और डिफरेंस रूल। अब सम और डिफरेंस रूल में क्या है, ध्यान दीजिए। अगर आपके पास कोई फंक्शन है y बराबर f x plus g x, ठीक है ना, तो अगर आपको d y upon d x निकालना हो, मतलब सीधा x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना हो, तो क्या करेंगे आप? आपको कुछ नहीं, d अपॉन डी एक्स यहाँ पे लिखना होगा F x plus g x, पहला तो ये हो गया। उसके बाद d y upon d x क्या करोगे आप, डी अपॉन डी एक्स है ना, f x plus d upon d x g x, मतलब एक बार किसका DIFFERENTIATION, पहले फंक्शन का DIFFERENTIATION और प्लस का साइन है तो प्लस, ठीक है ना, पहले फंक्शन का DIFFERENTIATION प्लस का साइन है तो प्लस, फिर दूसरे फंक्शन का DIFFERENTIATION। सोचो अगर यहाँ पे माइनस होता तो यहाँ पे हम लोग माइनस डालते। क्लियर हुआ? दिस इज कॉल्ड एडिशन या सम और डिफरेंस रूल। क्लियर? चलो तो अब हम लोग बात करेंगे प्रोडक्ट रूल का। प्रोडक्ट रूल में क्या होता है कि अगर कोई दो फंक्शन है, ठीक है, एफ एक्स है और जी एक्स है, दोनों किसमें है, मल्टीप्लिकेशन में है, तो इसको हम लोग कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे ये सीखेंगे। तो इसके लिए क्या करते हैं, डी अपॉन डी एक्स, देखो पहले को ना जस के तस रख दिया जाएगा, तो एफ एक्स को जैसा का तैसा रख दिया गया, और दूसरे को क्या किया जाएगा, डिफ्रेंशिएट कर दिया जाएगा, तो जी एक्स हो गया यहाँ पे, प्लस, उसके बाद प्लस का साइन लेंगे, फिर क्या करेंगे, देखो पहले का DIFFERENTIATION नहीं हुआ है, दूसरे का हो चुका है, तो जिसका हो चुका है उसको इस बार जैसा का तैसा रख दो, तो जी एक्स को रख दिया मैंने। अब पहले का DIFFERENTIATION करेंगे तो d upon d x f x, ठीक है ना, ये हो गया इसका DIFFERENTIATION और ये हो गया इसका DIFFERENTIATION। तो अब इसमें देखो किसको DIFFERENTIATION किया गया है, तो दूसरे का, पहले को जस के तस दूसरे का DIFFERENTIATION, दूसरे को जस के तस पहले का DIFFERENTIATION, ठीक है। तो ये क्या हो गया रूल, किसका, प्रोडक्ट। अच्छा ऐसा तो भी तो हो सकता है ना कि इस बार रू जो प्रोडक्ट में हो वो दो फंक्शन ना हो के तीन फंक्शन हो। जैसे यहाँ पे हमको करना हो डी अपॉन डी एक्स, ठीक है, एफ एक्स जी एक्स और एच एक्स हो, तो याद रखना एक बार में एक ही फंक्शन का DIFFERENTIATION होगा, ठीक है ना, एक बार में एक ही फंक्शन का DIFFERENTIATION होगा। तो क्या करेंगे, देखो जैसे एफ एक्स और जी एक्स को रख दो जैसा का तैसा, है ना, और डी अपॉन डी एक्स और यहाँ पे एच एक्स का कर दो DIFFERENTIATION। नंबर एक, पहला स्टेप कंप्लीट, फिर प्लस लगाओ। अब एफ एक्स और एच एक्स को कर दो जैसा का तैसा, मतलब पहले वाले को और तीसरे वाले को, दूसरे को कर, कर, कर दूसरे का कर दो DIFFERENTIATION, तो डी अपॉन डी एक्स यहाँ पे क्या लिख देंगे, जी एक्स, ठीक। अब देखो अभी खत्म नहीं हुआ ये, प्लस अभी देखो ये वाला हो गया है और ये वाला हो गया, ये तो अभी बाकी है ना, तो जी एक्स और एच एक्स इसको जैसा का तैसा रखो और पहले वाले का कर दो DIFFERENTIATION, तो डी अपॉन डी एक्स यहाँ पे क्या लिख देंगे, एफ एक्स, है ना। अब ये देखो कंप्लीट हो गया है। तो आई थिंक रूल आपको समझ में आ गया होगा कैसे किए, ठीक है। देखो पहले को जस का तस, दूसरे को भी जस के तस, तीसरे का DIFFERENTIATION, पहले को जस के तस, दूसरे का DIFFERENTIATION कर रहे हैं और तीसरे को जस के तस रख दिया। मतलब एक टाइम में ना एक ही का, एक ही को डिफ्रेंशिएट किया गया, एक ऐसा नहीं कि एक टाइम में चार पांच को डिफ्रेंशिएट कर दो, कभी ऐसा नहीं करना है, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखेंगे सभी लोग। अच्छा अब ये था क्या आपका प्रोडक्ट रूल। अब अगला जो आता है वो है क्वोशेंट रूल।
क्वोशेंट रूल जिसमें हम लोग डिवीजन रूल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Q U O T I E N T. इसमें क्या होता है, इसमें मान लो कि आपके पास एक फंक्शन है, ठीक है, जो कुछ ऐसा है, ऐसा एन एक्स मान लो एक फंक्शन है और डी एक्स मान लो एक फंक्शन है, ठीक है ना, और इसको डिफ्रेंशिएट करना है। तो क्या करोगे आप, कुछ नहीं करना है, सबसे पहले एक डिवीजन वाला एक लाइन खींच लेंगे। देखो इसमें ना एक नोमिनेटर दूसरा डिनोमिनेटर, तो डिनोमिनेटर जो है ना उसका स्क्वायर कर दो नीचे में, पहला काम ये करना है, डिनोमिनेटर का क्या स्क्वायर। अब ये जो एन एक्स है, ठीक है ना, इसको डिफ्रेंशिएट करना और इसको जैसा का तैसा रखना है, पिछले वाले सिचुएशन जैसा मिलता जुलता है कि डी को जैसा का तैसा रखना है और ऊपर वाले का DIFFERENTIATION, तो d अपॉन डी एक्स यहाँ पे क्या n, d upon d x यहाँ पे क्या एन। उसके बाद क्या, देखो ये तो कर दिया ना, अब माइनस यहाँ पे लगेगा। अब क्या करोगे, इस बार इसका DIFFERENTIATION होगा और ये जैसा का तैसा रहेगा तो एन, ठीक है, और यहाँ पे क्या करेंगे डी अपॉन डी एक्स और यहाँ पे क्या डी, ठीक है ना, ये होगा रूल किसका, क्वोशेंट रूल, ठीक है। फिर से एक बार समझते हैं क्या किया, नीचे वाले का क्या कर दिया स्क्वायर और नीचे वाले को जस के तस, ऊपर में क्या कर रहे हैं नीचे वाले को जस के तस और ऊपर वाले का DIFFERENTIATION माइनस यहाँ पे क्या ऊपर वाले को जस के तस और यहाँ पे नीचे वाले का DIFFERENTIATION, ठीक है। तो ये आपको चार रूल मिला। सबसे पहले क्या क्या मिला, सबसे पहले मिला आपको एडिशन, उसके बाद सब्सट्रैक्शन, एडिशन सब्सट्रैक्शन दोनों को एक में कॉमन मिला दिए थे, फिर मिला आपको प्रोडक्ट रूल और ये मिला क्वोशेंट रूल। तो ये चार रूल्स है आपके पास, इन चारों रूल के हेल्प से हम लोग आज अगले क्लास में बहुत सारा सवाल करेंगे, उन सवालों को हम लोग, ठीक है, अच्छे से देखेंगे। ये रूल आपको दो तीन बार लिखो, ठीक है, और सवाल जैसे ही आएगा ना, सवाल जैसे ही आप करेंगे तो ये रूल और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा, बहुत आसान इन लोगों का सवाल होता है, ठीक है। Thank you very much, मिलते हैं अगले क्लास में।